हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पिछले कुछ दिनों से पूरे जिले में लगातार डेंगू का प्रकोब जारी है आलम यह है कि ओपीडी की संख्या में जबजस तरीकी से इजाफा हो गया है आम तोर पर नंबर के इन दिनों में ओपीडी की संख्या गिर जाती है लेकिन डेंगू बुखार के चलते इस बार हस्पिताल में फुल हो गए है आलम यह है कि कोरोना के दोरान जो हस्पिताल बनाई गई थी उन हस्पितालों में डेंगू के मरीजों को रखा गया है वही पर उनका इलाज चल रहा है बार्ड मेर के जिला कलेक्टर लोग बंदू ने मीडिया से बातचित करते हुए कहा कि जिस तरीके से लगातार डेंगू का प्रकोब बढ़ रहा है इसी को लेकर आज मैंने फिल्ड हस्पिताल का दोरा किया है यह जाने की कोशिश की है कि किस तरीके का इलाज मिल रहा है किसी तरीके की कोई कमी पेश तो नहीं है मैंने एक-एक मरीज से इलाज के बारे में जानकारी दी है यह बात सही है कि पिछले कुछ समय से डेंगू का प्रकोब पूरे जिले में जबजस तरीके से है लेकिन अब हाला दिन-बर-दिन काभू में है यहाँ पर भेतर ilaj मिल रहा है ऐसे जानकारी मरीजों ने दी है इसके साथ ये बालो तरह में भी लगातार अच्छा ilaj हो इसके लिए बार्ड मेर प्रसाशन के साथ है अस्पिताल प्रसाशन लगा हुआ है जागरू टिवी के समधता से बात करते हुए बार्ड मेर के जिला कलेक्टर लोग बंदू इन्होंने ये कहा जागरू टिवी के बार्ड मेर से ठाकरा मेगवाल के रिप्रसाशन लगा हुआ है जागरू अबस प्रसाशन लगे के बार्ड मेर इन्होंने लगा हुआ है